So this is basically a case on conditional transfers. In conditional transfers what we see कि जो कंडीशन इम्पोज करी जा रही है क्या वो एब्सोल्यूट रिस्ट्रिक्शन है या पार्शियल रिस्ट्रिक्शन है। अगर वो एब्सोल्यूट रिस्ट्रिक्शन है तो कोर्ट उन कंडीशंस को नल एंड वॉइड ट्रीट करता है। ये केस बहुत ही सिंपल सा केस है। इस केस के फैक्ट्स ये हैं कि फादर एक विल करता है अपनी प्रॉपर्टी की अपने बेटे के फेवर में, जिसमें ये कंडीशन इम्पोज करता है कि बेटा उस प्रॉपर्टी को अपनी मदर की लाइफ टाइम में सेल नहीं कर सकता, और अगर बेटा उस प्रॉपर्टी को सेल करना चाहता है अपनी मदर की लाइफ टाइम में तो उसको वो प्रॉपर्टी कंपलसरली, ये कम, उस बेटे के लिए कंपलसरी होगा कि वो प्रॉपर्टी को अपनी मदर को ही सेल करे, और वो भी प्रॉपर्टी के वन फिफ्थ प्राइस पे, यानी प्रॉपर्टी के वन फिफ्थ प्राइस पे ही वो सेल कर सकता है और सिर्फ अपनी मदर को ही सेल कर सकता है अगर वो सेल करना चाहे तो। जो इशू इस केस में है कि जो ये रिस्ट्रिक्शन है इस विल में कि अगर वो सेल करेगा तो वो one fifth of the value पे ही सेल करेगा, तो वो एब्सोल्यूट रिस्ट्रिक्शन है या पार्शियल रिस्ट्रिक्शन है। तो जो कोर्ट ने यहाँ पे ऑब्जर्व किया कि इन द प्रेजेंट केस जो ये कंपल्शन है इस विल में कि अगर if he chooses to sell, वो उसको कंपलसरी यही होगा कि वन फिफ्थ वैल्यू पे सेल करे। तो कोर्ट ने इस कंडीशन को ये इंटरप्रेट किया कि द कंडीशन सेज कि during the life time of the widow, that is the mother of the son, you can not sell the property. So because यहाँ पर एक कंपल्शन क्रिएट किया गया है कि अगर वो बेचता है तो उसे वन फिफ्थ वैल्यू पर ही बेचनी होगी। सो कोर्ट ये कंसीडर करता है और हेल्प करता है इस केस में कि ये जो कंडीशन है वन फिफ्थ वैल्यू पे सेल करने की, ये एक एब्सोल्यूट रिस्ट्रेन है, एंड हेंस ये जो कंडीशन है one fifth of the price पे सेल करने की, ये एब्सोल्यूट रिस्ट्रिक्शन है और ये वॉइड है।